फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ mini rasmalai की recipe, लेकिन आज हम इसे बिना गैस जलाए बनाने वाले हैं। आज की रसमलाई को बनाने के लिए ना हमें छेना बनाने की ज़रूरत है और ना ही हमें घंटों की मेहनत लगने वाली है इसको बनाने के लिए। कम खर्चे में बनने वाली ये mini rasmalai आपको बेहद पसंद आएंगी, तो एक बार इनको ज़रूर ट्राई करिएगा। और ऑफकोर्स हम इन्हें बिना गैस जलाए बनाने वाले हैं, तो देखिए हम आज इन्हें कैसे बनाते हैं। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, नहीं तो बीच में जो मैं छोटे छोटे पॉइंट्स आपको बताऊंगी वो स्किप हो जाएंगे। तो सबसे पहले एक बाउल में मैं यहाँ पर तीन चम्मच मलाई ले लूंगी। ये वही मलाई है जब हम दूध को उबाल देते हैं और उसके ऊपर से मलाई लग जाती है। मलाई के साथ ही मैंने उसमें दो तीन चम्मच एक्स्ट्रा दूध भी लिया है। अपने दो तीन चम्मच से ज़्यादा दूध बिल्कुल नहीं लेना है। इसके बाद मैं यहाँ पर डालूंगी दो चम्मच पाउडर शुगर। अगर आपके पास पाउडर शुगर नहीं है तो चीनी को एक बार मिक्सिंग जार में अच्छे से पीस लीजिए, फिर आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इन दोनों चीज़ों को आपने एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अभी आपको ये थोड़ा सा लिक्विड लग रहा होगा इसमें, यानी कि एक फ्लो वाली कंसिस्टेंसी इसकी आ रही है। तो इसे थोड़ा सा गाढ़ा बनाएंगे क्योंकि हमें इतना पतला नहीं चाहिए। इसको थोड़ा सा गाढ़ा बनाने के लिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक चम्मच Milk powder। आप कोई से भी ब्रांड का Milk powder यूज़ कर सकते हैं, या मार्केट में जो दस दस रुपए के पैकेट आते हैं Milk powder के, आप वो भी वाले यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर Milk powder के साथ भी आपने इसको मिक्स करना है और आप देखेंगे कि ये पहले से ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। बस ऐसी कंसिस्टेंसी हमें इसकी चाहिए। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसको साइड रख लेंगे। इसको हमने पहले से ही बना के रखना है ताकि हम इसका यूज़ आराम से कर सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करें ताकि जब भी मेरी नई वीडियोस आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और हाँ, अगर आपको रेसिपीज़ पसंद आती है तो इसको आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर कर सकते हैं। mini rasmalai को बनाने के लिए हमें चाहिए यहाँ पर ब्रेड। आप कोई से भी ब्रेड ले सकते हैं, ब्राउन या वाइट। मैंने वाइट वाले ब्रेड्स का यूज़ किया है यहाँ पर। और इस रसमलाई में आपको ब्रेड का टेस्ट तो बिल्कुल भी नहीं आएगा। वो कैसे मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। उससे पहले हमने एक ब्रेड की स्लाइस लेनी है और उसमें जो चारों तरफ से हमारा जो ब्राउन वाला पार्ट होता है उसे हमने अच्छे से कट कर लेना है और जो बीच का ये वाइट वाला पार्ट है हमें ये चाहिए। ब्रेड के साइड्स काटने से क्या होता है कि आपकी जो रसमलाई बनेगी वो बिल्कुल वाइट बनेगी। जो ये साइड का ब्राउन वाला पार्ट है वो आपकी रसमलाई में नहीं दिखेगा। अब मैंने यहाँ पर एक साथ दो ब्रेड को कट कर रही हूँ, मतलब उनकी साइड कट कर रही हूँ। इससे क्या हो जाता है, आपका काम बड़ी ही जल्दी हो जाता है। तो मैंने आपको दोनों तरीके से बता दिया है कि आप सिंगल करके भी कट कर सकते हैं और डबल करके भी कट कर सकते हैं।
तो आपको जैसे सही लगता है आप वैसे कट करें और जो ये बचा हुआ पार्ट है इसका यूज़ हम किसी और रेसिपी में कर सकते हैं, जैसे हम इसका ब्रेड क्रम्ब बना के एक हेल्दी सा नाश्ता तैयार कर सकते हैं। अगर आपको ये बचे हुए ब्रेड की रेसिपी चाहिए तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। तो मैंने सारे ब्रेड्स की जो साइड्स हैं वो अच्छे से कट कर ली हैं। अब हमने यहाँ पर ब्रेड की एक स्लाइस लेनी है और इसको बीचों बीच से एक कट करना है ऐसे। देन आप जैसे इसको राउंड करेंगे देन आपको एक और कट करना है, यानी कि इस ब्रेड को आपने फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है और इससे हमारी ढेर सारी mini rasmalai बन के रेडी हो जाएगी। सेम वैसे ही आप डबल करके भी कट कर सकते हैं, इससे भी बहुत जल्दी हो जाता है काम। तो मैंने तो सारी ब्रेड्स को डबल करके ही कट किया था। तो ऐसे ही हम सारे ब्रेड्स को कट करके रेडी कर लेंगे पहले ही। तो ये देखिए मैंने सारे ब्रेड्स को अच्छे से कट कर लिया है। अब हम बढ़ते हैं अपनी आगे की प्रोसेस के लिए। तो हमने जो स्टार्टिंग में बना के रखा था ना, उसका यूज़ अब यहाँ पर होगा। अब हम क्या करेंगे, ब्रेड का एक छोटा सा जो टुकड़ा है उसे लेंगे और इस मिश्रण को हम ब्रेड में अच्छे से लगा लेंगे। उसके बाद ब्रेड का एक और टुकड़ा लेंगे और उसको वो ब्रेड के ऊपर से ऐसे रखेंगे, ऊपर से हल्का सा टैप करेंगे और ये देखिए ऐसे बन के रेडी हो जाएगा। आपने सारे ब्रेड्स को ऐसे ही बना के रेडी करना है। इससे क्या होगा, जो मैं आपसे बोल रही थी ना कि जो ब्रेड है उसमें ब्रेड वाला टेस्ट नहीं आएगा, तो वो इसी कारण से नहीं आएगा। अगर आप बीच में इसको लगा लेते हैं तो इसका जो टेस्ट है ना वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है और ये लगता ही नहीं है कि हमने इसको ब्रेड से बना के रेडी करा है। तो देखिए मैंने सभी को ऐसे डबल करके बना दिया है, यानी कि एक सैंडविच टाइप का। तो आपने ऐसे ही पहले बना के रेडी कर लेना है। और ये देखिए जो हमारा मिश्रण है वो हल्का सा बच चुका है। आप इसे वेस्ट मत करिएगा, अगर आपका नहीं बचता है तो ठीक है, लेकिन अगर आपका बच जाता है तो आप इसमें ही एक कप दूध डाल लीजिए, जो कि हमारी आगे की प्रोसेस में काम आएगा। और अगर आपका नहीं बचता है तो आप इसी बर्तन में फिर एक कप दूध डाल लीजिए। इसके साथ ही मैं यहाँ पर दो चम्मच शुगर पाउडर डालूंगी। आप चाहें तो यहाँ पर फ्लेवर के लिए केवड़ा वाटर या रोज़ वाटर भी डाल सकते हैं। तो चीनी को दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वैसे तो ये ऑलरेडी हमारी पिसी हुई चीनी है तो आराम से इसमें मिक्स हो जाएगी। तो एक बार अच्छे से चला लीजिए, क्योंकि नीचे से हमारा जो हमने पहले मिश्रण बना के रखा था उसके साथ हमने दूध को मिक्स करना है। तो अब हम एक ब्रेड का पीस उठाएंगे और इसको दूध में ऐसे डिप करेंगे और डिप करके हमने इसको छोड़ना नहीं है, हाथों हाथ इसे निकाल लेना है। हल्का सा डिप करना है ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। और डिप करते ही हाथों हाथ हमने इसकी एक बॉल्स बना के रेडी करनी है, जिससे क्या होगा ये उसी टाइम पे शेप में आ जाएगी। तो आप एक ही हाथ से इस काम को करिएगा और आराम से आपकी बॉल्स बन के रेडी हो जाएंगी।
बस यहाँ पर एक चीज़ जो मेन है वो यही है कि आपने ब्रेड को दूध में ज़्यादा देर तक डुबा के नहीं रखना है। अगर ज़्यादा देर तक आपने इसको दूध में डुबाए रखा तो ब्रेड आपकी टूट जाएगी। तो आपने इसको डिप करना है और सीधे ही इसकी बॉल्स बना के रेडी करनी है हाथों हाथ। तो ऐसे ही मैं सारी बॉल्स को पहले ही बना के रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने सारी बॉल्स बना ली हैं और दूध हमारा ये बच चुका है, कम से कम आधे कप के जितना हमारा दूध अभी बचा हुआ है। यानी कि आप वहाँ पर आधा कप भी ले सकते हैं जहाँ पर हमने एक कप लिया था। और अगर आप एक कप भी ले रहे हैं तो इसमें ही हमने और दूध ऐड करना है। तो यहाँ पर एक कप से थोड़ा कप मैंने दूध और ले लिया है, यानी कि डेढ़ कप के अराउंड मैंने यहाँ पर दूध ले लिया है। जितना ज़्यादा आप दूध लेंगे उतना ज़्यादा आपको टेस्टी लगेगा। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक चम्मच शुगर पाउडर। यहाँ पर मैं एक चम्मच इसलिए डाली हूँ क्योंकि पहले से जो दूध बचा हुआ था उसमें भी मैंने चीनी ऐड करी थी। उसके बाद मैंने लिया है चार चम्मच Milk powder और थोड़ा सा फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर लिया है। इन सभी चीज़ों को आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर आपको जब आप इसे मिक्स करें आपको ऐसा लगेगा कि इसमें दाने दाने लग रहे हैं लेकिन ये दूध में मिक्स नहीं हो पा रहे हैं, तो ऐसी टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। आप इसे थोड़ी देर ऐसे साइड में रखेंगे ना तो आराम से ये जो Milk powder के बबल्स जैसे बने हैं ये खुद ही मेल्ट हो जाएंगे। तो इसी के साथ मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ थोड़े से Dry fruits और साथ ही थोड़ा येलो फूड कलर ऐड करूँगी ताकि इसमें एक येलो कलर आए और हमारी rasmalai बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगे। Tutti Frutti डाल ली हूँ, आप चाहें तो यहाँ पर कोई से भी Dry fruits ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने जो कलर का यूज़ किया है वो फूड कलर है। मार्केट में फूड कलर से अगर आप लेने जाओगे तो आपको मिल जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ठंडा कर लेंगे। तो 20 मिनट के लिए मैं इसको फ्रिज में रख दूंगी ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए, क्योंकि इस mini rasmalai को ठंडा ठंडा खाने में ही मज़ा आता है। आप चाहें तो पहले ही यहाँ पर ठंडा दूध भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने नॉर्मल दूध लिया था तो मैं इसे 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख दूंगी। और 20 मिनट बाद मैंने इसको फ्रिज से निकाल लिया है और इसे थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी। और बहुत ही ज़्यादा ये चिल्ड हो चुका है जैसा कि मेरे को चाहिए था। ठंडा ठंडा खाने में जो मज़ा है ना इसको, ठंडा ठंडा खाने में जो मज़ा है ना इसको, वो नॉर्मल खाने में नहीं है। तो मैं आपको भी प्रेफर करूँगी कि आप इसे ठंडा ठंडा ही खाइएगा। वैसे नॉर्मल भी खा सकते हो लेकिन जो मज़ा ठंडे में है वो नॉर्मल में नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमने बॉल्स बना के रेडी करी थी ना उस समय ब्रेड की, उसको इसमें डिप कर देंगे। और जिस टाइम पे हम इसे सर्व करेंगे हमने ये ब्रेड बॉल्स उसी टाइम पे इसमें डालने हैं, जिससे क्या होगा, ये ब्रेड की जो बॉल्स हैं ये दूध में मेल्ट ही नहीं होंगी। अगर ज़्यादा देर आप इस ब्रेड को दूध में ही रखे रहोगे तो ब्रेड जो हल्की हल्की मेल्टेड होने लग जाएंगी, यानी कि वो दूध को ऑब्जर्व कर लेंगी तो मेल्ट हो ही जाती हैं।
तो ये मैंने आपको बता दिया है, इस बात का ध्यान रखिएगा। जब आप इसको बनाओगे ना यार, ये बचने का तो कोई नाम ही नहीं है इसका, तो आपको ऐसे टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं कि हमारी जो ब्रेड है वो टूट जाएंगी, क्योंकि जो हमने mini rasmalai बना के रेडी करी है ना, ये इतनी ज़्यादा टेस्टी होती है कि कोई बता ही नहीं पाता है कि हमने इसको आके ब्रेड से बना के रेडी करा है। और आप देख सकते हैं ये दिखने में कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है। जिन भी प्रोडक्ट्स का मैंने यूज़ इस वीडियो में किया है उन सभी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से उन्हें बाई कर सकते हैं। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मुझे Instragram और Facebook में भी फॉलो कर लीजिए, वहाँ मेरे बहुत कम फॉलोअर्स हैं। जैसा प्यार आप यहाँ दिखाते हैं वैसा ही वहाँ भी दिखाइए, मुझे भी मोटिवेशन मिलता है आपके लिए नई नई रेसिपीज़ लाने के लिए। Instragram और Facebook का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।